क्रिश्चियन लोगों का तीन मेन त्योहार मनाया जाता है पूरी दुनिया में। पहला तो आप जानते हैं क्रिसमस, जिसे हम बड़े दिन के रूप में जानते हैं। उस समय प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। उसके बाद दूसरा मेन फेस्टिवल या सेलिब्रेशन है, वो है गुड फ्राइडे। जी हाँ, गुड फ्राइडे जो अभी आने वाला है। गुड फ्राइडे के दिन बाइबल परमेश्वर के वचन के अनुसार यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मरा। और उसके बाद तीसरा जो सेलिब्रेशन होता है, जो बहुत महत्वपूर्ण है हमारे मसीही समाज में और विश्वासियों की मंडली में, वो है ईस्टर। अर्थात गुड फ्राइडे के दिन या फ्राइडे के बाद तीसरे दिन को प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। अब लेकिन आज मैं आपके सामने गुड फ्राइडे के बारे में बताना माँगता हूँ। हो सकता है आपने कई बार सुना होगा गुड फ्राइडे के बारे में, या अगर आप विश्वासी हैं तो आपने ज़रूर इसके बारे में प्रचार भी किया होगा और जानते भी होंगे। लेकिन फिर भी हमें याद करना चाहिए कि प्रभु यीशु मसीह क्यों हमारे लिए बलिदान हुआ, और उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपके सामने परमेश्वर के वचन लाने की कोशिश करूँगा। हम देखते हैं कि हमारे चारों तरफ समाज में, पूरी दुनिया में पाप का एक साया है। कोई इसको डिनाई नहीं कर सकता। हम सब जानते हैं कि हमारे चारों तरफ पाप ही पाप है। और ये आया कहाँ से पाप? एक्चुअली ये पाप आया अदन की बगीचे से। उत्पत्ति उसका तीसरा अध्याय और आठ से मैं आगे पढ़ूँगा कि किस प्रकार से शैतान ने आदम और हवा को बहकाया और पूरी दुनिया, पूरी सृष्टि, पूरा जानवर और पृथ्वी, आदम और हवा सब श्रापित हो गए। मैं आपके लिए पढ़ूँगा उत्पत्ति तीन आठ से आगे। तब यहोवा परमेश्वर जो दिन के ठंडे समय वाटिका में फिरता था, उसका शब्द उनको सुनाई दिया। तब आदम और उसकी पत्नी वाटिका के वृक्षों के बीच यहोवा से छिप गए। तब यहोवा परमेश्वर ने पुकार कर आदम से पूछा, तू कहाँ है? उसने कहा, मैं तेरा शब्द बारी में सुनकर डर गया, क्योंकि मैं नंगा था, इसलिए छिप गया। उसने कहा, किसने तुझे चेताया कि तुम नंगा है? जिस वृक्ष का फल खाने को मैंने तुझे मना किया था, क्या तूने उसका फल खाया?
आदम ने कहा, जिस स्त्री को तूने मुझे मेरे साथ रहने के लिए दिया, उसी ने मुझे इस वृक्ष का फल खाने को दिया, मैंने खा लिया। तब यहोवा परमेश्वर ने स्त्री से यही बात कही, तूने ये क्या किया? स्त्री ने कहा, सर्प ने मुझे बहका दिया। कहने का मतलब यहाँ पर सब एक दूसरे पर दोष लगा रहे हैं। चौदह पद, तब यहोवा परमेश्वर ने सांप से कहा, तूने ये जो किया इसलिए तू घरेलू पशुओं में और सब बनेले पशुओं से अधिक श्रापित है। तू पेट के बल चला करेगा और जीवन भर मिट्टी चाटता रहेगा। और मैं तेरे और इस स्त्री के बीच में और तेरे वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन्न करूँगा। वह तेरे सिर को कुचल डालेगा और तू उसकी एड़ी को डसेगा। इसके बाद हम देखते हैं, फिर उसने स्त्री से कहा, मैं तेरी पीड़ा और तेरी गर्भवती होने के दुख को बहुत बढ़ाऊँगा। तू पीड़ित होकर बालक उत्पन्न करेगी और तेरी लालसा तेरे पति की ओर होगी और वह तुझ पर प्रभुता करेगा। सत्रहवां पद, और आदम से उसने कहा, तूने जो अपनी पत्नी की बात सुनी और जिस वृक्ष के फल के विषय में मैंने तुझे आज्ञा दी थी कि तू उसे न खाना, उसको तूने खाया, इस कारण भूमि तेरे कारण श्रापित है और तू उसकी उपज जीवन भर दुख के साथ खाया करेगा। और वह तेरे लिए कांटे और ऊँट कटारे उगाएगी और तू खेत की उपज खाएगा और अपने माथे की पसीने की रोटी खाया करेगा और अंत में मिट्टी में मिल जाएगा, क्योंकि तू उसी में से निकाला गया। तू मिट्टी तो है और मिट्टी में फिर मिल जाएगा। यहाँ तक हम देखते हैं परमेश्वर के वचन में कि किस प्रकार से श्रापित हुआ। सब लोग श्रापित हुए, सांप हुआ, पृथ्वी हुई, जमीन हुआ, आदम हुआ, हवा हुई, सब श्रापित। और उन्हीं के जो हम बच्चे हैं, जनजाति जो चली आ रही है आज हमारे बीच में, और इसलिए हम सब पाप से ग्रस-, ग्रसित हैं, हम पाप से ग्रसित हैं मेरे मित्रों। और इसी वजह से, इस पाप की वजह से प्रभु यीशु मसीह को आना पड़ा एक मनुष्य के पुत्र के रूप में। हालाँकि वो परमेश्वर है और था, लेकिन उस समय 2000 वर्ष पूर्व प्रभु यीशु मसीह ने जब क्रिसमस के दिन समय जन्म लिया और फिर आगे चल करके 33 साल के बाद वो अपने आप को हमारे लिए क्रूस पर चढ़ाने के लिए <clears throat> आ गया। फिर हम देखते हैं दूसरे स्लाइड में, अगर आप देख रहे हैं अपने मोबाइल में, किस प्रकार से हमारे चारों तरफ पाप ही पाप है। चारों तरफ, मेरे अंदर पाप है, मेरे चारों तरफ पाप है। ये व्यक्ति एक तरह से प्रिजनर है, एक प्रकार का कैदी बन गया है, पाप से घिरा हुआ है ये व्यक्ति, और वो उसके पास कोई और दूसरा चारा नहीं है, कोई स्वतंत्रता नहीं है। पाप के बंधन में, पाप के दासत्व में वो फंस गए हैं। हम सब व्यक्ति फंसे हुए हैं। और इसी को ध्यान में रखते हुए प्रभु यीशु मसीह ने ये बात ठानी और परमेश्वर पिता ने <clears throat> ये बात ठानी कि मैं अपने पुत्र अर्थात प्रभु यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजूँगा। अब उदाहरण के रूप में अगर एक चींटी है और चींटी के सामने अगर मैंने पानी डाल दिया, वो चल रही है और एकदम से रुक जाएगी। वो देखेगी, अरे यहाँ तो बहुत पानी है, मैं कैसे क्रॉस करूँगी, कैसे मैं इस पानी के उस पार जाऊँगी। मैं कितना भी उससे बोलूं कि भाई आगे मत जाओ, पानी है, तुम उधर से घूम के जाओ, क्या चींटी समझेगी? बिल्कुल भी नहीं। मुझे उसकी भाषा बोलनी पड़ेगी। उसकी भाषा बोलने के लिए मुझे चींटी बनना पड़ेगा, तब जा करके उसको बोलना पड़ेगा, भाई दीदी या भैया, तू इधर से न चल, पानी है, नदी है। ठीक उसी प्रकार से प्रभु यीशु मसीह आपके लिए और मेरे लिए मनुष्य बना। जी हाँ, मनुष्य बना। और ये हिस्टोरिकल फैक्ट है, ये इतिहास की एक सच्चाई है कि एक छुड़ाने वाला, हमारे पाप के दासत्व से छुड़ाने वाला प्रभु यीशु मसीह आने वाला था। और ये ये जो प्रतिज्ञा प्रभु परमेश्वर ने की थी, तीन उसका पंद्रह, उत्पत्ति उसका ती, तीसरा अध्याय और पंद्रहवां पद, ये पहली भविष्यवाणी थी प्रभु यीशु मसीह के बारे में कि वो आएगा। सुनिए क्या लिखा है। परमेश्वर ने कहा, और मैं तेरे और इस स्त्री के बीच में और तेरे और वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन्न करूँगा, वह तेरे सिर को कुचल डालेगा और तू उसकी एड़ी को डसेगा। और यही बात हुई जब प्रभु यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया। जी हाँ, सो हम देखते हैं कि किस प्रकार से यीशु मसीह का आना तय था आपके खातिर, मेरे खातिर, हम सबों के लिए प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में आए। यह हिस्टोरिकल फैक्ट है। और और अगर हम आगे के स्लाइड को देखेंगे, अगर आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से पापी मनुष्य खाई के बाईं तरफ है और पवित्र परमेश्वर खाई के दाहिनी तरफ है, बीच में बहुत बड़ी खाई है और उस खाई में क्या है? डेथ, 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 मौत, मौत, मौत। क्यों? क्योंकि लिखा हुआ है रोमियो उसका तीन तेईस में लिखा हुआ है कि सबने पाप किया। आपने पाप किया, मैंने पाप किया, आपके पड़ोसी ने पाप किया, हमारे समाज ने पाप किया, पूरे मानव जाति ने पाप किया और परमेश्वर की महिमा से रहित है। जी हाँ, ये बात हम यहाँ पर देखते हैं। और फिर पाप की मजदूरी क्या है?
मौत, मौत। रोमियो उसका छह अध्याय और तेईस पद में लिखा हुआ है कि पाप की मजदूरी मौत है, लेकिन प्रभु यीशु मसीह में एक वरदान है अनंत जीवन का। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए प्रियो, हमारे लिए प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में आए और उन्होंने अपने ऊपर वो पाप का बोझ उठा लिया, वो पाप का श्राप उठा लिया। और अपने आप को हम देखते हैं इस स्लाइड में कि किस प्रकार से यीशु मसीह हमारे लिए क्रूस पर चढ़ा, उसके हाथ में कीले ठोकी गई, उसके सिर पर कांटों का ताज पहनाया गया, उसके छाती में भाला भेदा गया, उसके पांव में कीले ठोके गए, उसको उसको थप्पड़ मारा, उसके ऊपर थूका, उसके ऊपर कोड़े लगाए। ये सब हम पढ़ते हैं मेरे भाई बहनों और मित्रों। प्रभु यीशु मसीह आपके और मेरे लिए क्रूस पर मरा। जी हाँ, क्रूस पर बलिदान हुआ। क्यों? क्योंकि जो कर्स, जो श्राप था पाप का, वो अगर निकलना था, अगर हमें पवित्र परमेश्वर से मिलना है, दोनों के बीच में क्या अटका हुआ है? पाप। पवित्र परमेश्वर एक तरफ, पापी मनुष्य दूसरी तरफ। अगर दोनों का मिलान करना है तो उस पाप को हटाना है, और उस पाप को हटाने के लिए प्रभु यीशु मसीह ने अपना बलिदान दिया। मैं आपके लिए पढ़ूंगा यहाँ पर गलतियों की पत्री उसका तीन अध्याय और तेरह पद। गलतियों की पत्री उसका तीन अध्याय और तेरह पद। देखिए क्या लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में। मसीह ने जो हमारे लिए श्रापित बना, सुने मेरे, सुनो मेरे, मेरे भाई बहनों, मसीह ने जो हमारे लिए श्रापित बना, हमें मोल लेकर व्यवस्था के श्राप से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है, क्या लिखा है? जो का, जो कोई काठ पर लटकाया जाता है वो श्रापित है। जो कोई काठ पर या क्रूस पर, लकड़ी पर लटकाया जाता है वो क्या है? श्रापित है। पुराने नियम में भी हम देखते हैं जब सांप के काटे हुए को आ, आ, से हीलिंग चाहिए थी और लोग, इसराइली लोग मूसा के पास आए, तो पुराने नियम में हम देखते हैं कि लोग कंप्लेन करने लगे, भाई देखो सांप के काटने से लोग मरे जा रहे हैं। तब मूसा ने क्या किया, पीतल ब्रॉन्ज में बना करके उसने लटका दिया काठ पर, खंबे पर, और उसने कहा जो कोई इसकी ओर दृष्टि करेगा वो चंगा हो जाएगा। वैसे ही हो गया। यीशु मसीह उसी प्रकार से आपके लिए और मेरे लिए क्या बन गया? कर्स, श्राप, श्राप बन गया। जो मौत आपको और मुझको सहनी थी वो यीशु मसीह ने क्रूस पर सही। जी हाँ, ये है गुड फ्राइडे, इसीलिए तो हम इसको गुड फ्राइडे बोलते हैं। अब बड़ी अजीब बात है, कई बार मेरे से लोगों ने पूछा, भाई यीशु मसीह मारा गया और आप लोग उसको बोलते हैं गुड फ्राइडे, ये तो बैड फ्राइडे हुआ। अगर हम नॉर्मल मनुष्य रीति से देखें तो ये सही बात है कि जो कोई अगर मरता है तो हम थोड़ी बोलते हैं बहुत अच्छा अच्छा दिन है आज। नहीं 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 नहीं, बिल्कुल सही है। लेकिन गुड फ्राइडे इसलिए है क्योंकि पूरे मानव जाति के लिए एक गुड न्यूज है, एक शुभ संदेश है कि यीशु मसीह मेरे पापों के लिए श्रापित हुआ और वो क्रूस पर, काट पर मेरे लिए और आपके लिए क्या है, लटकाया गया। आगे हम देखते हैं कि वो यीशु मसीह जो हमारे लिए बलिदान हुआ, अब उसने हम दोनों के बीच में, अर्थात पाप, पापी मनुष्य और मनुष्य के बीच में एक बिचवई वाला काम किया, एक मिलन वाला बात किया, एक परमेश्वर के साथ मनुष्यों को मिला दिया। जी हाँ, और वो सिर्फ कैसे हुआ? क्रूस की वजह से। जी हाँ, क्रूस की वजह से यीशु मसीह के द्वारा, उसके बलिदान के द्वारा अब हमारा मेल मिलाप प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हो सकता है। अब जैसे कि हम देखते हैं, अगर आप देख रहे हैं वीडियो इसका, अगर आपके मोबाइल में है, मैंने स्लाइड्स डाले हैं कि किस प्रकार से क्रूस बीच में आ जाता है, दोनों खाई के बीच में, और एक रास्ता बन जाता है। अब मनुष्य बड़े आराम से विश्वास के साथ परमेश्वर के साथ एक मिलन कर सकता है, बिचवई हो सकती है। यीशु मसीह ने वो बिचवई किया आपके और मेरे लिए। यह है परमेश्वर का प्रेम मेरे प्रियो। अब आपको और मुझे क्या करना है? मुझे अब क्रूस पर, पर चढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो यीशु मसीह ने कर लिया। मुझे अब मरने की जरूरत नहीं है, यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले लिया, बलिदान कर दिया अपने आप को। जी हाँ, बस आपको और मुझको बस विश्वास करना है, अपने पापों से पश्चाताप करना है, कहना है प्रभु मैं विश्वास करती हूं, मैं विश्वास करता हूं कि आज के दिन 2000 वर्ष पूर्व तू मेरे पापों के लिए मारा गया, मेरे पापों के लिए तू बलिदान हुआ, मेरे पापों के लिए तेरे शरीर में कीले ठोकी गए, तूने ये दुख क्यों सहा? क्योंकि तू मुझसे प्यार करता है। प्रभु मैं आज मैं तुझको उद्धार करता करके ग्रहण करती हूँ, आज मैं तुझे अपना मित्र, अपना प्रभु करके ग्रहण करता हूँ। मेरे मित्रों, जब आप इस प्रकार की प्रार्थना प्रभु के सामने करेंगे सच्चे दिल से, सिर्फ बोलने के द्वारा नहीं, सच्चे दिल से, तब परमेश्वर आपके पापों को क्षमा करेगा। क्योंकि लिखा हुआ है, जैसे एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया, उसी प्रकार एक मनुष्य के द्वारा अर्थात यीशु मसीह के द्वारा जीवन भी इस जगत में आया। सिर्फ विश्वास करना है, विश्वास करना, उसको उद्धार करता करके ग्रहण करना है। बाकी पर काम तो भाई साहब, मेरी बहन जी, परमेश्वर ने क्रूस पर कर दिखाया। हालेलुया। और एक बात और मैं बता दूं, यीशु मसीह सिर्फ गुड फ्राइडे के दिन मरा नहीं, मरा तो है ही, वो तो है, वो तो तथ्य तो है, लेकिन तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, जिसके बारे में हम आ, बात करेंगे बाद में। लेकिन इतना बता देना मांगता हूं कि यीशु मसीह अब मुर्दों में नहीं है, कब्र में नहीं है, वो आज जीवित परमेश्वर है, वो मरा हुआ परमेश्वर नहीं है। इसलिए जो भी भाई बहन सुन रहे हैं इस बात को याद रखें, हम जीवते परमेश्वर की आराधना करते हैं, हम जीवते यीशु मसीह की आराधना करते हैं। हाँ, ये बाकायदा है कि यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मारा गया, ये सही बात है, बलिदान हुआ, लेकिन इसी से न्याय हो गया परमेश्वर का कि पाप की कीमत चुका दी गई, मौत। और आज यीशु मसीह जीवित है, वो आपको और मुझको ग्रहण करना मांगता है, यदि आप आना मांगते। नहीं तो पाप की मजदूरी तो मौत है साहब। अगर आप प्रभु यीशु मसीह का तिरस्कार करेंगे तो चाहे आप गुड फ्राइडे मना लीजिए, ईस्टर मना लीजिए, क्रिसमस मना लीजिए, ये मना लीजिए, वो मना, कोई फायदा नहीं जब तक यीशु मसीह के बलिदान को अपने जीवन में आप ना लें। सो मेरे भाई बहनों, अभी इसी समय प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर सकते हैं। और मैं जानता हूं आप में से कई लोग विश्वासी भी हैं जो इस वचन को सुन रहे हैं। आप अपने नॉन क्रिश्चियन जो अविश्वासी उनके साथ बैठ करके ये वचन जरूर सुनिए, उनके साथ बैठ करके, और फिर ये दूसरे उनको बताइए कि गुड फ्राइडे का मतलब क्या है, क्यों यीशु मसीह हमारे लिए बलिदान हुआ। अब मैं आपके लिए भी संदेश देना मांगता हूं, जो नेक्स्ट स्लाइड में है वो ये है कि आपको और मुझको एक क्रूस पर चढ़े हुए व्यक्ति के समान जीवन बिताना है। मैं प्रभु के साथ क्रूस पर चढ़ाया जाना है। हाँ, मैंने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया, लेकिन उद्धार के लिए अभी मुझे क्रूस पर नहीं चढ़ना है। कहने का मतलब आत्मिक रीति से मुझे अपने आप को, मेरी जो लालसाएं हैं, मेरे अंदर जो स्ट्रगल्स है, मेरे अंदर जो घमंड है, मेरे अंदर जो गलत अश्लील चित्रों की जो लालसा रहती है, लालच है, या और भी दूसरे पाप हो सकते हैं, उसको क्रूस पर चढ़ाना है। मैं आपके लिए पढ़ना मांगता हूं गलतियों उसका दूसरा अध्याय और बीस पद। गलतियों उसका दूसरा अध्याय और बीस पद। क्या लिखा हुआ है? देखिए, परमेश्वर के वचन में बहुत साफ़ रीति से लिखा हुआ है। मैं चाहता हूँ कि आप इसको बड़े ध्यान से सुने। यहाँ पर लिखा, मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ और अब मैं जीवित न रहा, पर मसीह मुझमें जीवित है और मैं शरीर में अब जो जीवित हूँ तो केवल उस विश्वास से जीवित हूँ जो परमेश्वर के पुत्र पर है, जिसने मुझसे प्रेम किया और मेरे लिए अपने आप को दे दिया। तो हम जो विश्वासी भाई बहन हैं, हम हमें भी अपने आप को, हमारी डिजायर्स को, हमारी इच्छाओं को क्रूस के साथ नेल करना है, कीले ठोक देनी है। हो सकता है कोई कमी हो आपके जीवन में, मेरे जीवन में भी कई कमियाँ रहती हैं, मैं उसको प्रभु के सामने मान लेता हूँ और कहता हूँ, प्रभु इसको आज मैं क्रूस पर चढ़ाता हूँ, लालच को क्रूस पर चढ़ाता हूँ, घमंड को क्रूस पर चढ़ाता हूँ, जो उल्टी सीधी बातें मेरे दिमाग में आती मैं उसको क्रूस पर चढ़ाता हूँ, मेरा पूरा सेल्फ मैं क्रूस पर चढ़ाता हूँ ताकि मैं तेरे लिए, तेरी महिमा के लिए पवित्र आत्मा में जीवन बिता सकूँ। तो ये क्रूसिफाइड लाइफ मेरा बहुत ज़रूरी है हमारे विश्वासी भाई बहनों का। और इसीलिए आइए हम अपने फ्लश को, अपने सेल्फ को, अपने देह को प्रभु के लिए, उसकी जो डिजायर्स हैं उसको हम क्रूस पर चढ़ाएँ ताकि हम पवित्र जीवन बिता सकें। रोमियो उसका बारहवां अध्याय क्या कहता है, मैं आपके लिए पढ़ूँगा पहला पद। रोमियो उसका बारहवां अध्याय पहला पद। इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। आप समझ गए ना मित्रों? आशा है कि आप समझ गए कि विश्वास में बढ़ने के लिए, पवित्र जीवन जीने के लिए हमारे शरीर के जो भी बातें हैं, कमजोरियाँ हैं, आज हम गुड फ्राइडे के दिन क्रूस पर चढ़ा दें और प्रभु कहने का मतलब प्रभु से माफी मांगे और कहें, प्रभु आज से मैं अपना जीवन पवित्रता के साथ तेरे हाथ में सौंपती हूँ, सौंपता हूँ। क्या होगा? परमेश्वर आपको आशीष करेगा। सो आज हमने देखा बहुत सारांश में कि क्रूस की क्या कथा है, गुड फ्राइडे के दिन का मतलब क्या है। जी हाँ, वो आपके और मेरे पापों के लिए क्रूस पर बलिदान हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और आपका मेरा जो कर्तव्य है एक मसीह होने के नाते, एक विश्वासी होने के नाते, हर दिन अपने आप को प्रभु के सामने कहे, प्रभु मैं अपना जीवन तुझे सौंपता हूँ, सौंपती हूँ। मेरी डिजायर्स, मेरी लालसाएं, मेरी इच्छाएं जो मेरे शरीर से निकलती हैं वो मैं क्रूस पर चढ़ाता हूँ, चढ़ाती हूँ। परमेश्वर आपको अगुवा, आपकी इसमें अगुवाई करे और ये गुड फ्राइडे का दिन आपके लिए सचमुच में एक गुड, अच्छा, शुभ शुक्रवार हो।